मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को। और किस जिले की मौसम की जानकारी आप जानना चाहते हैं, हमको कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।
मौसम ने जारी किया अलर्ट, राजधानी समेत कई जगहों पर गरज चमक के साथ बारिश के आसार। आपको बता दें, मौसम विभाग के अनुसार मौसम एक बार फिर करवट बदलेगा। प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश होने की संभावना है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ समेत कई क्षेत्रों में रुक रुक कर धीमे से तेज बारिश का दौर जारी है। राजधानी समेत प्रदेश के कई हिस्सों में लोग चिपचिपी गर्मी से परेशान दिख रहे हैं, लेकिन अब मौसम करवट बदलने वाला है। मौसम विभाग की माने तो जल्द ही राजधानी समेत प्रदेश के कई हिस्सों में झमाझम बारिश होने वाली है। मौसम विभाग के अनुसार 24 अगस्त तक प्रदेश के कई हिस्सों में गरज चमक के साथ बूंदाबांदी होगी, जिससे उमस से राहत मिलेगी, जबकि कुछ हिस्सों में तेज बारिश का अनुमान है। हिमाचल प्रदेश के निचले और मध्य पहाड़ी भागों में कुछ स्थानों पर अगले 48 घंटों के दौरान हल्की से मध्यम बारिश जारी रहने की संभावना है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में 22 अगस्त से बारिश की गतिविधि वितरण और तीव्रता में बढ़ने की संभावना है और 24 अगस्त तक राज्य के कई हिस्सों में बारिश जारी रहेगी। विभाग के अनुसार 22 से 23 अगस्त के दौरान चंबा, कांगड़ा, शिमला, कुल्लू, मंडी, बिलासपुर, हमीरपुर, ऊना, सोलन और सिरमौर जिले में अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश होने की आशंका है। इसको लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान कुछ स्थानों पर आंधी चलने व बिजली गिरने की संभावना है। उत्तर प्रदेश में पिछले कई दिनों से एक या दो स्थानों पर बारिश देखने को मिल रही है, लेकिन जल्द ही प्रदेश में मौसम की चाल बदलने वाली है। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य में एक बार फिर 22 अगस्त से 23 अगस्त तक बारिश का दौर शुरू रहेगा। इस दौरान पूरे प्रदेश के कई हिस्सों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं आज पश्चिमी यूपी के कुछ स्थानों पर, पूर्वी यूपी के अनेक स्थानों पर बारिश और गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। मानसून में बिजली गिरने की संभावना अधिक होती है, ऐसे में लोगों को अलर्ट रहने की सलाह दी गई है। निचले इलाकों में सुरंगों में अस्थायी बाढ़, कच्चे असुरक्षित एवं अस्थायी ढांचों को क्षति पहुँचने की आशंका है। जताई जा रही है कि फसलों को मामूली नुकसान हो सकता है। आईएमडी लखनऊ केंद्र के मुताबिक 23 अगस्त के बाद फिर से कम दबाव के क्षेत्र में बढ़ोतरी होने के साथ प्रदेश में लगभग सभी स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। मिलते हैं इसी प्रकार की अगली एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।